नमस्कार दोस्तों, आज के सेशन में हम CBSE के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप CBSE के बारे में ज़रा सा भी जानने को इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। हे गाइस, मैं अशोक सिंह और आप देख रहे हैं Alak Classes. चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
हमेशा अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकॉन पर क्लिक करें।
बेसिकली CBSE को central board of secondary education के नाम से जाना जाता है। इसकी स्थापना 3 नवंबर उन्नीस सौ बासठ को की गई थी। यह एक गवर्नमेंट बोर्ड ऑफ एजुकेशन है एंड इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली इंडिया है। अगर हम ऑफिशियल लैंग्वेज की बात करें तो CBSE का ऑफिशियल लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों है। इसके चेयरपर्सन मनोज आहूजा हैं जो कि आईएएस अधिकारी हैं। इसके अलावा इसके पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन में मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन का नाम सम्मिलित किया जाता है। एफिलिएशन की बात करें तो लगभग इक्कीस हज़ार दो सौ इकहत्तर स्कूल CBSE से एफिलिएटेड हैं। ये आंकड़ा 2019 के अकॉर्डिंग है एंड 228 स्कूल ऐसे हैं जो कि 25 फॉरेन कंट्री में बिलोंग करते हैं जो कि CBSE से एफिलिएटेड हैं। इसके अलावा अगर हम करिकुलम की बात करें, इसके पाठ्यक्रम की बात करें तो ये N C E R T based curriculum follow करता है। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है C B S E dot N I C dot in. अगर आप देश में भ्रमण करेंगे तो आपको बहुत सारे C B S E affiliated college मिल जाएंगे, जिसमें केंद्रीय विद्यालय, नवोदय विद्यालय, बहुत सारे प्राइवेट स्कूल होंगे, गवर्नमेंट स्कूल होंगे, कुछ सेंट्रल तिब्बतन स्कूल भी आपको मिल जाएंगे। अगर हम इनके आंकड़ों की बात करें तो केंद्रीय विद्यालय लगभग ग्यारह सौ अड़तीस हैं, नवोदय विद्यालय की संख्या पंद्रह सौ पंचानवे है, जबकि प्राइवेट स्कूल्स जो हैं उनसे सोलह हज़ार सात सौ इकतालीस के करीब इनकी संख्या है। गवर्नमेंट स्कूल तीन हज़ार ग्यारह हैं। इसके अलावा सेंट्रल तिब्बतन स्कूल चौदह हैं। तो ये एक आंकड़ा है जो कि लगभग दो हज़ार उन्नीस के अकॉर्डिंग है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं कि CBSE के द्वारा कौन-कौन से एग्ज़ाम करवाए जाते हैं। तो आप जानते हैं कि CBSE के द्वारा प्रतिवर्ष हाई स्कूल एंड इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम करवाया जाता है, यानी कि अगर आप टेंथ में हैं एंड अगर आप ट्वेल्थ में हैं तो इसका एग्ज़ाम प्रत्येक वर्ष CBSE के द्वारा करवाया जाता है। इसके अलावा CBSE के द्वारा ए I triple E का एग्ज़ाम करवाया जाता था, ए I P M T का एग्ज़ाम करवाया जाता था, नेट का एग्ज़ाम करवाया जाता था एंड सीटेट का एग्ज़ाम भी करवाया जाता है। अब बात आती है कि अभी वर्तमान में करवाया जाता है या फिर नहीं। तो हाई स्कूल या इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम अभी भी CBSE करवाती है, जबकि सीटेट का एग्ज़ाम भी अभी भी CBSE के अंतर्गत होता है। लेकिन ए I triple E को अब एन टी ए करवाता है और अब ये ए I triple E के नाम से नहीं जाना जाता है, ये जाना जाता है जे ई ई मेंस के नाम से। ठीक है, जे ई ई मेंस के नाम से जाना जाता है और इसका नोटिफिकेशन एन टी ए के द्वारा जारी किया जाता है। पूरे प्रोसेस को एन टी ए के अंतर्गत ही कंटिन्यू किया जाता है। और ए I P M T भी अब समाप्त हो गया, अब इसको हम जानते हैं नीट के नाम से। ठीक है, नीट के नाम से अगर आपको मेडिकल में करियर बनाना है तो नीट एग्ज़ाम आपको क्रैक करना पड़ेगा, उसके बेसिस पर आप उन कोर्सेज़ में एडमिशन कर सकते हैं, यानी बैचलर एंड मास्टर कोर्सेज़ में एडमिशन कर सकते हैं, जिसमें आपको एम बी बी एस मिल जाएगा, बी ए एम एस मिल जाएगा, बी यू एम एस मिल जाएगा, बहुत सारे कोर्सेज मिल जाएंगे। तो ये एन टी ए के द्वारा अब नीट का भी एग्जामिनेशन करवाया जाता है। बात आती है नेट की, तो नेट का एग्ज़ाम अब CBSE के द्वारा नहीं करवाया जाता, इसका एग्ज़ाम अब करवाया जाता है एनटीए के द्वारा, ठीक है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा नेट का भी एग्ज़ाम करवाया जाता है। एंड सीटेट का एग्ज़ाम अभी भी CBSE ही कंटिन्यू करती है। तो ये हमने जान लिया कि कौन-कौन से एग्ज़ाम CBSE के द्वारा कंटिन्यू किए जाते हैं। अगर आप CBSE के स्टूडेंट हैं तो टेंथ एंड ट्वेल्थ में जो आपका मार्क्स आएगा वो आपको ग्रेड वाइज मिलेगा, ठीक है। अब यहाँ पर ग्रेड आप देख सकते हैं, ए वन होता है, ए टू होता है, बी वन होता है, बी टू होता है, सी वन होता है, सी टू होता है, डी वन होता है, डी टू होता है। अगर आपको ई ग्रेड मिलता है तो आप फेल माने जाते हैं। अब ये किस बेसिस पर मिलता है, तो सपोज़ करिए जितने नंबर ऑफ स्टूडेंट हैं, नंबर ऑफ स्टूडेंट जो हैं उनमें आपको जिस सब्जेक्ट में जितने लोग पास हुए हैं, ठीक है, इनमें से जितने लोग पास हुए हैं उनमें आपको आठ से भाग कर देना है, ठीक है। तो जिनमें आप आठ से भाग करेंगे तो जो नंबर आएंगे, जो डिजिट आएगा वो आपको ए वन ग्रेड पाएंगे। इसके बाद जितने बच्चे हैं उसमें आपको फिर आठ से भाग करना है, ठीक है, तो वो जो आएंगे वो ए टू ग्रेड में होंगे। इसी हिसाब से आपको ग्रेड दिया जाता है। तो लगभग सारी चीज़ें हमने कवर कर ली हैं। आप बताइए आपको ये सेशन कैसा लगा, कमेंट में लिख के। अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद।